हेलो एवरीवन, आप सब लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत है। हम लोग aldehydes, ketones and carboxylic acids ये चैप्टर देख रहे थे, ठीक है। उसका फर्स्ट जो पार्ट है उसमें हम लोग ऑलरेडी आईयूपीएसी नोमेनक्लेचर्स और उससे रिलेटेड इम्पोर्टेंट जो सब नेमिंग है वो सब भी देख चुके हैं। सेकेंड पार्ट में हम लोग कुछ इम्पोर्टेंट नेम रिएक्शंस देख चुके हैं ऑलरेडी, और अभी ये थर्ड पार्ट में हम लोग बाकी कुछ इम्पोर्टेंट नेम रिएक्शंस देखेंगे और कुछ इम्पोर्टेंट रिएक्शन देखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आज हम लोग क्वेश्चन नंबर सेवन से शुरू करते हैं, लेकिन शुरू करने करने से पहले हम एक बात बोलना चाहेंगे कि इस वीडियो को आप लोग जितना हो सकता है आप लोग शेयर कीजिए, क्योंकि ये वीडियो बनाने का मेरा मेन एक ही मकसद है कि ये जो है ये डिस्कशन का ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को लाभ मिल सके, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। हम लोग आज क्वेश्चन नंबर सेवन से शुरू करेंगे। क्वेश्चन नंबर सेवन क्या है? एल्डोल कंडेंसेशन रिएक्शन है। एल्डोल कंडेंसेशन रिएक्शन, तो एल्डोल कंडेंसेशन रिएक्शन जो है ये वो सब कार्बोनिल कंपाउंड्स देता है जो सब में अल्फा हाइड्रोजन्स होता है। तो चलिए अल्फा हाइड्रोजन क्या है हम लोग देख लेते हैं। कोई भी एक कार्बन जो फंक्शनल ग्रुप के साथ जुड़ा हुआ है, यहाँ पे फंक्शनल ग्रुप कौन सा है? ये सी एच ओ ग्रुप जो है ये क्या है? फंक्शनल ग्रुप है, है ना। फंक्शनल ग्रुप के साथ जो कार्बन जुड़ा हुआ है इसको हम लोग क्या बोलते हैं? अल्फा कार्बन बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको? अल्फा कार्बन। तो अल्फा कार्बन के साथ अगर कोई भी हाइड्रोजन जुड़ा हुआ है तो इसको बोला जाएगा अल्फा हाइड्रोजन, ठीक है। शायद आप लोग समझ गए हो कि अल्फा हाइड्रोजन क्या होता है। तो ऐसा अल्फा हाइड्रोजन कॉन्टेनिंग हम लोग एक एल्डिहाइड लेते हैं C H three C H O, ठीक है। C H three C H O को जब डाइल्यूट एन ए ओ एच के साथ ट्रीट किया जाता है तब दो C H three C H O molecule का क्या हो जाता है? कंडेंसेशन होता है, मतलब जुड़ जाता है। जुड़ के ये क्या फॉर्मेशन करता है? एल्डोल फॉर्मेशन करता है। C H three C H O H single bond C H two single bond C H O, ठीक है। तो इसका नाम आ, क्या होना चाहिए? देखो one two three, three hydroxy. अब देखो टोटल कार्बन कितना है? चार कार्बन है, इसीलिए ब्यूट, उसके बाद ए एन, क्योंकि कोई भी यहाँ पे कार्बन कार्बन मल्टीपल बॉन्ड नहीं है, ब्यूटान वन नंबर पोजीशन पे एल्डिहाइड है, इसीलिए ब्यूटान एल, ठीक है।
ये जो फ़र्स्ट स्टेप है, ये फ़र्स्ट स्टेप क्या होता है? रिवर्सिबल होता है, ठीक है। अब जो है ये जो एल्डोल फॉर्मेशन हुआ है, एल्डोल क्यों हम लोग इसको बोलेंगे? क्योंकि यहाँ पे देखो एल्डिहाइड ग्रुप भी है, सी एच ओ ग्रुप है, प्लस ओ एच है, है ना, एल्डिहाइड ग्रुप भी है इसलिए एल, और यहाँ पे ऑल है, ठीक है, एल्ड ऑल एल्ड एल्डिहाइड ऑल, ठीक है। इसको जब भी हम लोग हीट करते हैं तब इससे वाटर निकल जाता है। निकलने के बाद क्या फॉर्मेशन होता है? C H three single bond C H double bond C H single bond C H O single bond C H O, ठीक है। इसका नाम क्या लिखेंगे हम लोग? टोटल कार्बन कितना है? टोटल चार है, इसीलिए ब्यूट टू पोजीशन पे क्या है? इन है, वन पोजीशन पे एल है, but two ene one al, ठीक है। अब देखो मैं पहले ही बोल चुका हूँ कि ये जो है एल्डोल कंडेंसेशन सिर्फ एल्डिहाइड्स के लिए नहीं होता, ये सारे कार्बोनिल कंपाउंड्स जिसमें भी अल्फा हाइड्रोजेंस है उसके लिए ही होता है, उसके लिए ही एप्लीकेबल है, है ना। तो इसीलिए अगर हम लोग एसीटोन लेते हैं, एसीटोन को अगर हम लोग क्या करते हैं, डाइल्यूट बेरियम हाइड्रोक्साइड के साथ रिएक्शन करवाएँगे, ठीक है। तो यहाँ पे भी ये वाला फर्स्ट स्टेप रिवर्सिबल होगा। रिवर्सिबल ये रिएक्शन से क्या फॉर्मेशन होगा, ऐसे ही इसका कंडेंसेशन होगा दो मॉलिक्यूल्स का, होके इसका कंडेंस कंडेंसेशन प्रोडक्ट हम लोगों को मिलेगा। आ, क्या होगा इससे, C H two single bond C double bond O single bond C H three, है ना। तो इसको अगर हम लोग फिर से हीट करते हैं तो इसका भी डिहाइड्रेशन रिएक्शन हो जाएगा। डिहाइड्रेशन रिएक्शन से क्या फॉर्मेशन होगा, देखो यहाँ से ओ OH निकलेगा, यहाँ से एच निकलेगा, तो C H three C single bond C H three double bond C H single bond C double bond O single bond C H three, ठीक है। इसका नाम क्या होना चाहिए, four hydroxy four methyl pent two one, ठीक है, pentan two one, four hydroxy four methyl pentan two one. और इसका नाम क्या होना चाहिए, four methyl pent three ene two one, ठीक है। अब हम लोग देख लेते हैं नेक्स्ट वाला रिएक्शन, ठीक है। नेक्स्ट रिएक्शन क्या है, cross aldol condensation reaction. Cross aldol condensation reaction, ठीक है। क्रॉस एल्डोल कंडेंसेशन रिएक्शन वो रिएक्शन है जिसमें दो अल्फा हाइड्रोजन, दो different alpha hydrogen containing aldehydes का कंडेंसेशन किया जाता है। For example C H three C H O, इसमें देखो तीन अल्फा हाइड्रोजन है, इसके साथ ये क्या है, ये इथेनॉल है। इथेनॉल को अगर हम लोग प्रोपानॉल के साथ रिएक्शन करवाते हैं, प्रोपानॉल क्या होगा, C H three C H two single bond C H O, ethanol and propanol, ये दोनों का मिक्सचर को अगर हम लोग क्या करते हैं, डाइल्यूट एन ए ओ एच के साथ रिएक्शन करवाएंगे, तो यहाँ पे हम लोगों को क्या मिलेगा, दो मिक्स प्रोडक्ट मिलेगा, अ, दो क्रॉस प्रोडक्ट मिलेगा और दो सिंपल प्रोडक्ट मिलेगा, ठीक है। तो सबसे पहले देख लेते हैं क्या फॉर्मेशन होगा। अगर हम लोग सिंपल प्रोडक्ट को कंसीडर करते हैं तो क्या होगा, सबसे पहले C H three single bond C H single bond O H single bond C H two single bond C H O होता है, ठीक है। इसका डिहाइड्रेशन से क्या फॉर्मेशन होगा, C H three single bond C H double bond C H single bond C H O. आप लोगों का एन सी ई आर टी में दोनों स्टेप को एक साथ ही दे दिया गया है, लेकिन दोनों को आप लोग एक साथ मत लिखना, ठीक है। तो ये जो है पहले ये वाला फॉर्मेशन होगा और उसके बाद ये होगा। तो ये जो है ये वाला क्या है, सिंपल एल्डोल है, ठीक है। सिंपल एल्डोल से आप लोगों को ये वाला प्रोडक्ट मिलेगा। सिमिलरली अगर दो प्रोपानल मॉलिक्यूल का कंडेंसेशन होता है तो आप लोगों को क्या मिलेगा, C H three single bond C H two C H three C H two single bond C H single bond O H single bond C H single bond C H O single bond C H three, जिसका डिहाइड्रेशन से अगर आप लोग इसको हीट करते हो तो इसका डिहाइड्रेशन होगा। डिहाइड्रेशन होके कौन सा प्रोडक्ट मिलेगा, C H three single bond C H two single bond C H double bond C H single bond C H O. इसके साथ आ, देखो ये जो हाइड्रोजन है वो निकल जाएगा, तो इसलिए यहाँ पे कोई भी हाइड्रोजन नहीं बचेगा। इसके साथ क्या जुड़ा हुआ रहेगा, सी एच थ्री होगा, ठीक है। तो ये होगा एक सिंपल प्रोडक्ट, ये भी सिंपल है। जो सिंपल प्रोडक्ट है उसका डिहाइड्रेशन रिएक्शन से आप लोगों को कौन सा प्रोडक्ट मिलेगा, ये वाला जो है सिंपल प्रोडक्ट और सेल्फ एल्डोल प्रोडक्ट मिलेगा, ठीक है।
सिमिलरली अगर क्रॉस होता है, ठीक है, तो क्रॉस रिएक्शन से आप लोगों को क्या मिलेगा, देखते हैं, C H three single bond C H O H single bond C H single bond C H O single bond C H three, ये वाला एल्डोल मिलेगा, जिसका डिहाइड्रेशन से आप लोगों को C H three single bond, यहाँ से ओ एच निकल जाएगा तो क्या बचेगा, सी एच बचेगा, और यहाँ से हाइड्रोजन निकल जाएगा तो फिर से C C H three single bond C H O, ठीक है, ये वाला क्या है, एक क्रॉस प्रोडक्ट है। सिमिलरली अगर ऐसा होता है जो कंजुगेटेड बेस है, वो कंजुगेटेड बेस इस ये फॉर्म करता है, जो कंजुगेटेड बेस इसके ऊपर रिएक्शन करता है, तो तब हम लोगों को कौन सा प्रोडक्ट मिलेगा, C H three single bond C H two single bond C H single bond O H. यहाँ पे कंजुगेटेड बेस कौन फॉर्म किया था, C H three C H O, तो इसीलिए C H two C H O बनेगा, जिसका डिहाइड्रेशन से आप लोगों को कौन सा मिलेगा, C H three single bond C H two single bond C H double bond C H single bond C H O मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आ, हम लोगों को कितना मिलता है, टोटल चार प्रोडक्ट मिलता है। फर्स्ट सेकेंड जो है वो है सिंपल प्रोडक्ट, थर्ड और फोर्थ जो है वो वाला क्रॉस प्रोडक्ट, ठीक है। तो इसको अच्छे से आप लोग प्रैक्टिस कर लेना। अब हम लोग क्या देखते हैं, नेक्स्ट रिएक्शन देखते हैं। नेक्स्ट रिएक्शन क्या है, Cannizzaro reaction. Cannizzaro reaction, Cannizzaro reaction कौन देता है, वो सब कार्बोनिल कंपाउंड देता है जिसका कोई भी अल्फा हाइड्रोजन नहीं रहता है, ठीक है, कोई भी अल्फा हाइड्रोजन नहीं है। ऐसा क्या हो सकता है, हम लोग अगर बेंजाल्डिहाइड लेते हैं, देखो बेंजाल्डिहाइड में ये फंक्शनल ग्रुप है, फंक्शनल ग्रुप के साथ जो कार्बन जुड़ा है वो अल्फा कार्बन है, मैं पहले ही बोल चुका हूँ, ये अल्फा कार्बन के साथ कोई भी अल्फा हाइड्रोजन नहीं है, है क्या? ये कार्बन का देखो दो वैलेंसी, तीन चार वैलेंसी सेटिस्फाइड है कार्बन से, तो इसीलिए नो अल्फा हाइड्रोजन किसका है, बेंजाल्डिहाइड का, ठीक है, बेंजाल्डिहाइड का कोई भी अल्फा हाइड्रोजन नहीं है, तो इसीलिए बेंजाल्डिहाइड को अगर हम लोग कॉन्सेंट्रेटेड KOH के साथ रिएक्शन करवाएंगे तो इसका सेल्फ ऑक्सीडेशन रिडक्शन रिएक्शन हो जाता है। ओके, ये क्या हो जाता है, एक मॉलिक्यूल का रिडक्शन होता है, रिडक्शन होने के बाद ये किस में कन्वर्ट हो जाता है, बेंजाइल अल्कोहल में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है, किस में कन्वर्ट होता है, बेंजाइल अल्कोहल में कन्वर्ट होता है। इसके साथ और एक प्रोडक्ट मिलता है जो क्या है, पोटेशियम बेंजोएट, इसका पोटेशियम बेंजोएट नाम है, ठीक है, पोटेशियम बेंजोएट, ठीक है। तो हम लोग देख सकते हैं ये वाला जो है रिडक्शन से बना है, ये वाला ऑक्सीडेशन से बना है बेंजल्डिहाइड का, है ना। तो अब हम लोग नेक्स्ट रिएक्शन देखते हैं। नेक्स्ट रिएक्शन जो है वो क्या है, हेल वोलर्ड जेलिंस्की रिएक्शन, जिसको आप लोग एच वी जेड रिएक्शन के नाम से भी जानते हो, है ना। तो एच वी जेड रिएक्शन कौन देता है, वो सब कार्बोक्सिलिक एसिड देता है जिसका अल्फा हाइड्रोजन रहता है। फॉर एग्जांपल हम लोग इसको ले लेते हैं R C H two single bond C double O H. देखो इसका ये फंक्शनल ग्रुप है, फंक्शनल ग्रुप है ना, फंक्शनल ग्रुप के साथ जो कार्बन है अल्फा कार्बन, उसके साथ जो हाइड्रोजन है अल्फा हाइड्रोजन, ठीक है। इसको जब भी हम लोग किसके साथ रिएक्शन करवाते हैं, X two along with red phosphorus, ठीक है, सेकेंड में वाटर के साथ रिएक्शन। तो यहाँ से क्या फॉर्मेशन हो जाता है, alpha halo carboxylic acid formation होता है, ठीक है। सी एच के साथ यहाँ पे X single bond C double O H, यहाँ पे एक्स क्या हो सकता है, सी एल हो सकता है या तो बी आर हो सकता है। मतलब सीधा सा बात है, अगर हम लोग यहाँ पे सपोज सी एच थ्री लेते हैं, C H three C H two C double O H propanoic acid, ठीक है। प्रोपानोइक एसिड को अगर हम लोग इसका एग्जाम्पल दे रहे हैं, ठीक है, अगर हम लोग प्रोपानोइक एसिड लेते हैं उसके साथ हम लोग क्या यूज़ कर रहे हैं, क्लोरीन प्लस रेड फॉस्फोरस, ठीक है, फर्स्ट स्टेप में। सेकेंड में हम लोग क्या यूज़ कर रहे हैं, एच टू ओ, सेकेंड में हम लोग क्या यूज़ कर रहे हैं, एच टू ओ यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, हाइड्रोलाइसिस कर देते हैं, तो इससे हम लोगों को क्या मिलेगा, टू क्लोरो प्रोपानोइक एसिड मिल जाएगा, ठीक है। क्या है ये वाला टू क्लोरो प्रोपानोइक एसिड हम लोगों को मिल जाएगा। नेक्स्ट जो है वो कोई नेम रिएक्शन नहीं है, लेकिन ये नेम रिएक्शन के साथ दे देता है, इसीलिए ये हम बोल रहे हैं, ठीक है। Decarboxylation reaction, decarboxylation reaction, decarboxylation reaction वो रिएक्शन है जिसमें कभी भी अगर कोई भी सोडियम कार्बोक्सिलेट या पोटेशियम कार्बोक्सिलेट सॉल्ट को अगर हम लोग सोडा लाइम के साथ मिला के हीट करते हैं, सोडा लाइम क्या होता है, N A O H along with C A O, ये सोडा है और ये क्विक लाइम है, मिला के जब हम लोग हीट करते हैं तो क्या फॉर्मेशन होगा, इससे एल्केन का फॉर्मेशन होगा, प्लस देखो N A two C O three, हुआ ना N A two C O three formation होता है। ये वाला रिएक्शन किस काम के लिए यूज़ किया जाता है? कोई भी कार्बोक्सिलिक एसिड को सब कार्बोक्सिलिक एसिड से अगर एल्केन बनाना है तो हम लोग ये वाला रिएक्शन को यूज़ करेंगे। कैसे यूज़ करेंगे? सबसे पहले कार्बोक्सिलिक एसिड के साथ अगर हम लोग NaOH मिला देंगे तो क्या बन जाएगा? सोडियम कार्बोक्सिलेट बन जाएगा। अब वो जो सोडियम कार्बोक्सिलेट है, ठीक है, उसको अगर हम लोग NaOH plus CaO मिला के अगर हीट करते हैं तो उससे बन जाता है एल्केन, ठीक है। ये वाला रिएक्शंस सारे बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक।